Hello guys, welcome back to the channel I tech world AKTU। आज की वीडियो में अपनी Cyber Security की प्लेलिस्ट की यूनिट नंबर फाइव को कंटिन्यू कर रहे हैं एंड ओवरऑल हमारा लेक्चर नंबर है थर्टी फाइव एंड आज का जो टॉपिक है वो काफी इंपॉर्टेंट है हमारा, जो कि है Intellectual Property Rights। If I talk about the syllabus, तो सारे ही मेन टॉपिक इसमें मैंने कवर कर लिए हैं। तो इसमें जो एक टॉपिक था Intellectual Property issues, overview and patent, copyright, trademarks. तो प्रॉपर्टी इश्यूज हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं साइबर स्पेस में क्या होते हैं, और overview of Intellectual Property related legislation in India. So काफी कॉम्प्लिकेटेड ये टॉपिक है। अगर आप इसे देखेंगे तो लेगिस्लेशंस मतलब जितने भी इसके कानून हैं वो लेजिटिमेटेड प्रोसीडिंग्स वो आती है इसके अंदर। तो अगर आपके पास अगर क्वेश्चन ये आए कि overview of Intellectual Property related legislation in India, तो इसका भी मतलब एक तरह से राइट्स होता है, Intellectual Property Rights। Main topic हमारा यही है, हमें यही पढ़ना है। सो आपको कंफ्यूज नहीं होना। पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। सो, इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको Intellectual Property क्या होती है उसकी एक बार अंडरलाइन करवा दिया था। एक बार चीजें दोबारा हाईलाइट कर देता हूं मैं, Intellectual Property क्या होता है। सो, देखो, इंटेलेक्चुअल वर्ड का मतलब होता है कोई भी माइंड से रिलेटेड चीज है, यानी बौद्धिक क्षमता से बनाई हुई कोई भी चीज होगी वो आपकी Intellectual Property रहेगी। जैसे आपका घर होता है, आपकी गाड़ी होती है, वो आपकी एक तरह से प्राइवेट प्रॉपर्टी। क्यों? क्योंकि आपको, आपने उसको मेहनत से, पैसों से, अपने श्रम से बनाया है। While on the other hand Intellectual Property आपकी क्या होती है, वो क्रिएशन ऑफ माइंड होता है, आपके दिमाग की क्षमता से, यानी दिमाग की मदद से जो चीज बनी है, आपकी माइंड से रिलेटेड जो भी चीजें बनी है, माइंड की जिसमें मेहनत लगी है, वो एक तरह से Intellectual Property होगी। अगर बात करूं मैं इसके टेक्निकल डेफिनेशन की, तो काफी सिंपल है। एक बार डेफिनेशन पढ़ लेता हूं, उसके बाद मैं आपको एक एक्सप्लेनेशन दूंगा इसका, right. Intellectual Property refers to creation of mind, that is inventions, industrial design for article, literary and artistic work, symbol extra used in commerce. So Intellectual Property होता क्या है? कोई किसी भी पर्सन की क्रिएशन ऑफ माइंड, यानी कि दिमाग की मदद से कोई चीज बनाई हो, जो कि कोई इन्वेंशन हो सकता है, कोई इंडस्ट्रियल डिजाइन हो सकता है किसी भी आर्टिकल के लिए, कोई लिटरेरी, कोई आर्टिस्टिक वर्क हो सकता है, कोई सिंबल हो सकता है, जिसकी मदद से वो कुछ पैसे कमा पा रहा हो, राइट। सो कोई इन्वेंशन का एग्जांपल लूं, बल्ब का एग्जांपल लूं, तो बल्ब जिसने बनाया, आप नीचे कमेंट में जरूर लिखिएगा अगर आपको पता हो तो, बल्ब का इन्वेंशन किसने किया था। सो, उनको उस, उस चीज का उनको पेटेंट कराया होगा इन्वेंशन का। तो अभी तक हम बुक्स में एनसीईआरटी में पढ़ रहे हैं कि बल्ब का इन्वेंशन किसने किया, राइट। सिमिलरली कोई इंडस्ट्रियल डिजाइन, कोई आर्टिकल है, कोई शूज मान लेते हैं, कोई शूज है एडिडास का, पूमा का, कोई भी शूज है, उसको हम डिट्टो कॉपी नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उनकी ओनरशिप उस डिजाइन पर उस शूज कंपनी की है। कोई लिटरेरी वर्क है, विलियम शेक्सपियर का कोई प्ले है, मान के चलो टेम्पेस्ट है, तो उन्होंने उस प्ले का खुद ऑनरशिप ले रखी थी, तो उनका जो भी क्रेडिट है उन उसके ऊपर ज्यादा, पब्लिकेशंस के ऊपर ज्यादा है। कोई भी आर्टिस्टिक वर्क है, पिकासो था और लियोनार्डो विंसी था, तो इन्होंने अपनी सारी मोनालिसा की फेवरेट, काफी लोगों की जो है फेमस है मोनालिसा, तो उनका उसके पास क्या है, आर्टिस्टिक वर्क का ऑनरशिप है। कोई भी सिंबल हुआ, कुछ भी चीज हुई, ट्रेडमार्क हुआ, लोगो हुआ, पेप्सी का लोगो है, तो वो सब इन सब की क्या है, एक तरह से Intellectual Property है, इनके दिमाग से बनाई हुई चीजें हैं जिसे वो कॉमर्स में यानी पैसा कमाने में यूज कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं सिंपली अपनी, तो मेरा ये यूट्यूब चैनल है, इस पे जो Cyber Security की Playlist है, ये मेरा क्रिएशन ऑफ माइंड है, क्योंकि अगर इसको कोई और मेरे अलावा यूज करेगा मेरी वीडियोस को, तो उस पर मैं इजीली कॉपीराइट स्ट्राइक लगा सकता हूँ with the guideline of YouTube. तो ये सब चीजें एक तरह से Intellectual Property में आती है। अगर आपको अभी भी कुछ भी क्लियर ना हुआ हो तो इससे पिछली वाली Video लेक्चर नंबर 34 एक बार देख लेना आप ध्यान से, उसका लिंक मैं आपको अभी ऊपर दे दूंगा, तो आपको ये समझ में आ जाएगा। अब Intellectual Property दो तरीके की होती है, इनकी दो कैटेगरीज होती है, पहला इंडस्ट्रियल, दूसरा कॉपीराइट। इंडस्ट्रियल मतलब से आप समझ सकते हैं कोई भी चीज जो इंडस्ट्री में यूज होती है, जैसे कि मान के चलिए डोमिनोज है, डोमिनोज से हम सब लोग पिज्जा खाते हैं, सो उसका एक लोगो है, आपने देखा ऐसे करके बना रहता है, ठीक, तो इसका एक लोगो है वो ट्रेडमार्क के अंदर आता है। पेटेंट है, जैसे कोई भी हम कुछ चीज खोलते हैं, मान के चलिए एक टैप है, सेंसर वाला टैप है या सेंसर वाला गेट है, लॉक है, तो वो सब चीजें पेटेंट होती हैं, कोई और यूज नहीं कर सकता उस कंपनी की। और दूसरी चीज आती है कॉपीराइट। कोई भी आर्टिस्टिक वर्क है, मैंने कोई गाना गाया, कोई Video बनाई, मेरी मूवी है, मान के चलो मैंने कोई मूवी बनाई, मैं direct as a director movie बनाता हूँ, तो वो चीज मेरी आर्टिस्टिक वर्क है, उसको कोई कॉपी नहीं कर सकता। लिटरेरी वर्क है, सिमिलरली कोई भी पोइट है, हिंदी का कोई कवि कवयित्री ले सकते हैं, मैं कोई कवि ले लो हिंदी का, रामधारी सिंह दिनकर है, उन्होंने कोई कविता लिखी तो उस कविता को कोई हूबहू कॉपी नहीं कर सकता इसके। हाँ ठीक, अब चीज समझ गए आप, उसको कॉपी नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि अगर वो ऐसा करेगा तो उसको सजा मिलेगी, किसके अंतर्गत? Intellectual Property Rights के अंतर्गत। उसकी जो ऑनरशिप है, ट्रेडमार्क की, पेटेंट की, आर्टिस्टिक वर्क की ऑनरशिप किसके अंदर आती है? Intellectual Property Rights के अंदर आती है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आने वाले लेक्चर में हम पेटेंट पढ़ेंगे, ट्रेडमार्क पढ़ेंगे, उनको डिटेल में कवर करेंगे कॉपीराइट को, तब आपको और चीजें और क्लियर हो जाएंगी। सो Intellectual Property क्या होता है? मेन हमारा है ये Intellectual Property Rights, ऐसे राइट्स जो कि किसी भी इन्वेंशन, किसी भी काम को प्रोटेक्ट करने के लिए हम यूज कर सकते हैं एज अ एज अ लॉ, उनको हम Intellectual Property Rights बोलते हैं। तो एक बार इसकी डेफिनेशन पढ़ लो, सिंपल डेफिनेशन है, rights which can be used for protecting different aspects for an inventive work for multiple protection. जैसा मेरा कोई इन्वेंशन है, उसको कोई कॉपी ना कर ले, उसकी बचाव के लिए जो राइट्स यूज होते हैं, जो कानून यूज होता है, वो होता है Intellectual Property Rights। अब मोस्ट इंपोर्टेंट चीज मैं बताने वाला हूं, क्योंकि देखो ये क्वेश्चन सेवन मार्क्स में आएगा, टू मार्क्स में तो आएगा नहीं, टू मार्क्स में आएगा तो Intellectual Property पूछ सकता है आपको। तो सेवन मार्क्स में आपको लिखने के लिए कम से कम एटलीस्ट तीन पेज लिखने हैं, और सबसे पहले आपको यही बताना पड़ेगा कि Intellectual Property क्या होता है उसके राइट्स बताने से पहले, क्योंकि जिसको हम बचा रहे हैं उसका बारे में हमें पता होना चाहिए। तो पहला आपको टेक्निकल डेफिनेशन ये लिखनी है। एंड मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है जो अब मैं आउटलाइन करने वाला हूं कि इसको सबसे पहली बार यूज कौन से आर्टिकल में किया, किया गया अपने कॉन्स्टिट्यूशन में। तो outline in the article number 27 of the Universal Declaration of Human Rights. इसका आउटलाइन किया गया आर्टिकल नंबर 27 में, जो कि आता है Universal Declaration of Human Rights। किसी भी पर्सन के कोई ह्यूमन राइट्स होते हैं, मौलिक अधिकार होते हैं, उसके अंदर आता है ये Intellectual Property Rights, IP rights किसी भी पर्सन के मौलिक अधिकार के अंदर आते हैं। ठीक है, मेरा मौलिक अधिकार है, मैं सोच सकता हूं, मैं किसी से freedom of speech, freedom of thought होता है ना, उसके अंदर आता है फ्रीडम ऑफ आईपी राइट्स। अगर मैंने कोई चीज बनाई है, मान के चलो कि मेरा पढ़ाई वढ़ाई से विश्वास उठ गया, मैं कल को सिंगर बन गया, ठीक है, मैंने गाना गाया, उसमें मैंने अपने ही लिरिक्स यूज किए हैं, अपना ही म्यूजिक यूज किया, और कोई भी कंपोजर पकड़ के मैंने एक फाइनल गाना बना दिया जिसका, आ, नाम रख दिया मैंने आई टेक वर्ल्ड थीम। ठीक, अब उस नाम को, उस लिरिक्स को, उस म्यूजिक को, उस कंपोजिशन को कोई और नहीं चुरा सकता। क्यों? क्योंकि अब उस गाने पर मेरा मौलिक अधिकार हो गया। अगर ऐसा कोई करेगा, कल को उस गाने को कोई बहुत बड़ा सिंगर मान के चलो मिका सिंह आकर के गा दे और बोले ये तो मेरा गाना है, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मैं उसके ऊपर केस कर सकता हूं under the article number 27 which is Universal Declaration of Human Rights। So most important चीज यही है, आपको ये जरूर लिखना है ताकि जो टीचर आपकी कॉपी चेक करे उसको पता चल सके कि आपको काफी नॉलेज है आईपी राइट्स की। सो, बात करें Intellectual Property Rights की, तो वो लार्जली टेरिटोरियल राइट्स होते हैं, except copyright which is global in nature. आपको ये चीज समझ में नहीं आई होगी, मैं समझाता हूँ। जितने भी Intellectual Property Rights हैं वो लार्जली टेरिटोरियल राइट्स, मतलब जिस जगह पे अगर इंडिया में वो राइट्स मिले हैं तो इंडिया पे ही काम करेंगे, इंडिया से बाहर काम नहीं करेंगे। मान के चलो मैंने कोई मशीन बनाई जो खेतों में से गन्ना काटती है, किसानों की मदद करती है, या फिर कुछ भी किसानों की मदद कर रही है, वो मशीन मैंने बनाई, तो मशीन का पेटेंट मैं सिर्फ इंडिया में ही ले सकता हूँ, यानी इंडिया में ही वो मशीन मेरी, अगर कल को कोई बाहर कॉपी कर ले तो मैं उस पर कोई केस नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि जो मेरा पेटेंट था वो टेरिटोरियल राइट्स है, यानी उस जगह के लिए ही वैलिड है, एक्सेप्ट कॉपीराइट। लेकिन कॉपीराइट मेरा कोई गाना बाहर भी कॉपी नहीं कर सकता। तो ये कुछ माइनर माइनर पॉइंट्स है जो आपको लिखने हैं। सो होपफुली आपको Intellectual Property Rights क्लियर हो गए होंगे, होते क्या है। सो, अब मेन चीज बात करते हैं कितने तरीके के होते हैं। सो, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो है ये तीन तरीके के होते हैं। पहला ट्रेडमार्क एक्ट 1999, दूसरा द पेटेंट एक्ट 1970 अमेंडेड इन 2005 और तीसरा द कॉपीराइट एक्ट 1957। So Intellectual Property Right in India govern under the following acts. कुछ एक्ट्स हैं जो अभी पास हुए लोकसभा में, आ, हमारे पार्लियामेंट में पास हुए, उसके बाद ही एक्ट्स जो है लागू हुए। ये कैसे पास होते हैं? हमने data protection, digital data protection की बात करी थी, उसमें हमने सब पढ़ा था कि एक्ट्स कैसे पास होते हैं। सो, तीन तरह के मेजरली एक्ट्स होते हैं। पहला ट्रेडमार्क से रिलेटेड, दूसरा पेटेंट से रिलेटेड, तीसरा कॉपीराइट से रिलेटेड। सो ट्रेडमार्क, पेटेंट और कॉपीराइट क्या होता है हम इसे नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। सो, अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है राइट्स। सो, सबसे पहला इंपॉर्टेंट है कि ट्रेडमार्क एक्ट कब आया? 1999 में। पेटेंट एक्ट कब आया? 1977 में, 1970 में, लेकिन अमेंडेड हुआ 2005 में। तो अमेंडेड का मतलब होता है संशोधन करना, कुछ चेंजेस करना, माइनर माइनर चेंजेस होते हैं ना, कि जैसे पहले आपने अपनी कॉपी लिखी आंसर लिखते टाइम, तो पहले 1977 लिख दिया, तो फिर आप उस याद करोगे अरे नहीं यार ये थोड़ा सा गलत हो गया, इसको सही करते हैं, तो फिर 1970 लिख दिया। तो अमेंडेड का मतलब होता है सिंपली चेंज करना, कुछ माइनर चेंजेस हुए, कुछ लूप होल्स मिले आपको, पहले लूप होल्स मिला कि मैंने गलत कर दिया, तो उसको चेंज करना। तो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है अमेंड कब हुआ एंड कॉपीराइट एक्ट कब आया आपका 1957। तो मोस्टली आपको इसकी ईयर याद रखनी है, क्योंकि आईपी राइट्स आएँगे तो राइट्स कौन कौन से होते हैं आपको वो बताने हैं, और कब कब हुए ये बताने हैं, ठीक। सो अभी मैं इसका ओवरव्यू भी दूँगा सेवन मार्क्स से पूरे क्वेश्चन का। तो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ये मैंने डायग्राम के थ्रू आपको डेपिक्ट करने की कोशिश करी, आप कोशिश करना इसको पैराग्राफ में लिख सको। तो कोई भी फंक्शनल या टेक्निकल इन्वेंशन है, किसके अंदर आता है फंक्शनल या टेक्निकल इन्वेंशन? कोई भी मैंने मशीन बनाई है तो वो किसके अंदर आएगी? पेटेंट के अंदर आएगी ना। उस मशीन का मुझे पेटेंट लेना पड़ेगा। तो पेटेंट एक्ट कब आया? 1970 में आया। और अमेंडेड कब हुआ, मतलब उसमें संशोधन कब हुआ? 1999 और 2005। तो आपको कैसे लिखना है? पहले लिखना है कि आईपीआर कब कब होता है, तो एक दो तीन लाइन में ये लिख दिया। फिर पहला इसके अंदर पेटेंट एक्ट के अंदर लिखा फंक्शनल एंड टेक्निकल इन्वेंशंस आते हैं, और ये कब आया? 1970 में आया। और दूसरी लाइन में लिखना एक बार अमेंडेड हुआ, फर्स्टली अमेंडेड 99 और सेकेंडली अमेंडेड इन 2005। तो जो कॉपी चेक करे उसको भी अच्छा लगे कि हाँ आपको नॉलेज है। और अगर आप चाहो कि मेरी तरह आपको फिगर में एक्सप्लेन करना तो फिगर में भी आप एक्सप्लेन कर सकते हो, it's totally up to you, because these are the laws which are dealing with the IPR in India, right. दूसरा था प्योरली आर्टिस्टिक वर्क, जो कि कोई भी गाना है, ये किसके अंदर आता है? कॉपीराइट के अंदर। तो प्योरली अगर आप ऐसे लिखो copyright act comes under the purely artistic work and firstly used in 1957 and amended four even five times, firstly in 1982, second in 1984, third 1992, fifth 1994 and, uh, fifth 1999। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे पाँच लाइन आपकी इजीली भर जाए। तो होपफुली आप समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। एंड थर्ड जो आता है वो है symbol, logo, word, sound, colour, design. ये सब किसके अंदर आती हैं? ये आती है ट्रेडमार्क के अंदर। अब इन्हें और डिटेल में पढ़ेंगे, आपको अभी एज इट इज जो मैं बता रहा हूँ वो समझ लीजिए, इनको हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। अगर आपको चीजें नहीं भी समझ में आ रही हैं तो उसकी आप टेंशन मत लीजिए, राइट। सो ये सिंबल लोगो किसके अंदर आता है? ट्रेडमार्क के अंदर। और ट्रेडमार्क एक्ट लागू कब हुआ? 1999 में। और ये तीन बार अमेंडमेंट हुआ, फर्स्टली अमेंडेड 1994, सेकेंडली 96 एंड थर्डली इन 2000। तो होपफुली आप ये भी समझ गए होंगे। अब मैं इस पूरे क्वेश्चन को आपको एक बार ओवरव्यू देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूज नहीं होना। अगर आपके पास क्वेश्चन आए आईपीआर क्या होता है, यानी Intellectual Property Rights, या फिर लेजिस्लेशन ऑफ Intellectual Property आए, तो सेम बात होती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि Intellectual Property क्या होता है, तो आपको सबसे पहले ये लिखना है, फिर उसकी दोनों कैटेगरीज लिखनी है, फिर आईपीआर Intellectual Property Rights होता क्या है वो लिख देना आप, ठीक है। फिर मोस्ट इंपोर्टेंट आर्टिकल 27 यूनिवर्सल डिक्लेरेशन, उसके बाद कहाँ कहाँ लागू होता है। कॉपीराइट्स जो होते हैं वो सब जगह लागू होते हैं, लेकिन ये सारे टेरिटोरियल राइट्स होते हैं, जहाँ लिए गए हैं, जिस देश में लिए गए हैं उसी देश में लागू होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक, इसके बाद आप क्या लिखना, most important Intellectual Property Rights कितने तरीके के होते हैं, तो तीन तरीके के होते हैं, ट्रेडमार्क, पेटेंट, कॉपीराइट। अब इसके अंदर कौन कौन सी चीजें आती हैं? पेटेंट के अंदर फंक्शनल और टेक्निकल इन्वेंशन, कॉपीराइट के अंदर प्योरली आर्टिस्टिक वर्क, और ट्रेडमार्क के अंदर सिंबल और लोगो। फिर उसके बाद लिखना ये कब कब लागू हुए, ये 1970 में लागू हुआ, ये 1957 में, ये 1999 में। उसके बाद लिखना है कब कब और कितनी बार चेंज हुए, तो ये दो बार चेंज हुआ, ये पाँच बार चेंज हुआ, ये तीन बार चेंज हुआ, ठीक है। इतना लिख दोगे तो इजीली आपके दो पेज भर जाएँगे। और थर्ड पेज में आपको ये डायग्राम भी बनाना, अगर आप कम से कम तीन पेजेस पे लिखना, क्योंकि आपको हमारा गोल है सेवन में से हमें सेवन मार्क्स चाहिए, ठीक। लॉन्ग क्वेश्चन में आने के इसके चांसेस है। बाकी इससे पहले हमने आपको Intellectual Property और डिटेल में पढ़ाया था। अगर आप खाली आईपी पे क्वेश्चन आए तो ये लिखना, और अगर सेवन मार्क्स में आईपीआर आए तो आपको ये जो मैंने एक्सप्लेन किया इस वीडियो में वो लिखना है। और कोई डाउट हो तो आप सीधे मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं सबके डाउट इंडिविजुअली क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching my video.